हेलो दोस्तों, good evening to all. Ram Ram सभी को, राधे राधे सभी को। मैं दीपांक आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके प्यारे चैनल bihar adda247 पे। तो सभी को राम राम, कैसे हैं सभी के सभी मेरे जितने भी स्टूडेंट हैं, कैसे हैं सभी के सभी? बहुत अच्छे होंगे, बढ़िया होंगे, जबरदस्त होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। बहुत अच्छे क्वेश्चन से स्टार्ट करेंगे। कॉपी पेन लेके सभी लोग आ जाइएगा। और सबसे पहला सवाल आपके सामने आने वाला है, ये आपका विनायक बैच 2.0 है। जितने भी स्टूडेंट हैं आपका ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज़रूर ज्वाइन करें। और सबसे बेहतरीन बात आज आपके लिए मैं बताने वाला हूँ, बेहतरीन बात यह है कि Bihar SSC inter level की जो बुक है इसके बारे में कुछ नई खबर है, नई अपडेट्स है, उसको भी आज क्लास के लास्ट में मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलिए चर्चा होंगी, पर सबसे पहले हमारा काम जो है वो है हमारे क्वेश्चंस को टैकल करना। तो क्वेश्चंस को लगाएंगे बेहतरीन तरीके से, जबरदस्त तरीके से। बस शुरू हो जाइए सभी के सभी। गुड इवनिंग सभी को, खुश रहिए, खुश रहिए सभी लोग, खुश रहिए, बढ़िया तरीके से मस्त रहिए, है ना। चलिए तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, इनमें से कौन सा समुच्चय जीवाणु द्वारा होने वाले रोगों को निरूपित करता है, यानी कि which of the following sets represent disease caused by bacteria. अब बड़े प्यार से करेंगे। ऑप्शन में क्षय रोग, खसरा, निमोनिया दे रखा है, खसरा, चिकन पॉक्स, एड्स दे रखा है, निमोनिया, क्षय रोग या टाइफाइड दे रखा है, हेपेटाइटिस या मिसल्स यानी खसरा या फिर डिप्थीरिया दे रखा है। अब देखिए ध्यान से समझिएगा, पहले तो मुझे यह पता होना चाहिए कि सर मैंने लिखा संक्रामक रोग क्या होता है, मैंने लिखा संक्रामक रोग क्या होता है। संक्रामक रोग का मतलब क्या होता है? संक्रामक रोग जिसे हम सभी कम्युनिकेबल डिजीज कहते हैं। क्या बोलते हैं हम सभी? कम्युनिकेबल डिजीज कहते हैं। बात समझ में आया? ठीक है सर, बहुत बढ़िया, ठीक, बहुत अच्छे। उसके साथ साथ मैंने आपसे एक सवाल और कर लिया, मैंने कहा निमोनिया की बात करेंगे। हमने कहा सर, हमने क्या बोला, हमने कहा मेरे दोस्त, मेरे भाई, मेरे बच्चा कि ध्यान से बताओ, निमोनिया की बात करेंगे तो निमोनिया जो रोग है, ये रोग आखिर जो रोग, ये जो रोग हो रहा है, ये रोग किस वायरस के द्वारा होता है या फिर सॉरी किस जीवाणु के द्वारा होता है, उस जीवाणु का नाम बताइए। किस जीवाणु के द्वारा होता है, इस जीवाणु का नाम बताइएगा, है ना, उस जीवाणु का नाम बताइएगा, क्या हो जाएगा। दो क्वेश्चन आपके सामने मैंने लिख दिया, ठीक है, जल्दी से बताइएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है, ठीक है, जल्दी से बताइए। साथ साथ यहां पर चिकन पॉक्स की बात करें, अगर बात करें चिकन पॉक्स की, तो चिकन पॉक्स नाम का जो रोग होगा, यह रोग, ये डिजीज आपकी बात करें, यह किसके कारण होता है, यह किसके कारण होता है। चलिए एक सवाल यह भी आपसे पूछा जाएगा, यह किसके कारण होता है। तीन सवाल आपके सामने मैंने रख दिया है सर, आराम से सवाल का जवाब देंगे, ठीक है, आराम से सवाल का जवाब देंगे, क्लियर। उसके बाद एक सवाल आपका और आता है, यकृत में ना सूजन हो जाता है, किस रोग के होने से, इनमें से कौन सा ऐसा रोग हो जाएगा जिस रोग के होने से यकृत में, यानी आपका जो लीवर है, आपका जो लीवर है यानी जो आपका यकृत है उसमें सूजन हो जाता है। चलिए बताइए सर, यहां पर पूछा गया है कि यकृत में सूजन होता है, यह किसके वजह से होता है? चलिए जल्दी से जरा ट्राई करिएगा, कौन से रोग की वजह से होता है, कौन से रोग हो जाएगा जिस वजह से लीवर आपका स्वेल हो जाएगा, स्वेल अप हो जाएगा, यानी आपका सूजन आ जाएगा उसके अंदर। बताइए इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर सी जो कि सभी लोगों का बिल्कुल सही आ रहा है, ऑप्शन नंबर सी जो कि बिल्कुल सही आ रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी यहां पर निमोनिया, ट्यूबरकुलोसिस और आपका टाइफाइड, तो ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही माना जाएगा। क्या माना जाएगा? ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही माना जाएगा, ठीक है। अब बात करेंगे अपने क्वेश्चंस के ऊपर। देखिए ध्यान से बोला मैंने, संक्रामक रोग किसे कहा जाता है? जब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में रोग संचारित होता है, यानी जब एक व्यक्ति से, वन पर्सन से अनदर पर्सन में अगर वो डिजीज ट्रांसफर हो जा रहा है तो वो आपका कम्युनिकेबल डिजीज कहला रहा है, संक्रामक रोग कहला रहा है। यानी एक व्यक्ति से आप क्या बताओगे, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में संचार होना, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में क्या हो जाना, संचार होना, ये आपका कौन सा रोग है, वो कौन सा डिजीज है? तो ये आपका कम्युनिकेबल डिजीज है, यानी संक्रामक रोग माना जाएगा। बात समझ में आया सभी को? ठीक है सर, बहुत बढ़िया। अच्छा, बात करें निमोनिया के बारे में, किसके बारे में? निमोनिया के बारे में। तो सर निमोनिया जो रोग है ना, पहले तो ये जीवाणु से होने वाला एक डिजीज है, यानी किससे होता है? ये बैक्टीरिया से होने वाला एक डिजीज होता है। उस बैक्टीरिया का नाम क्या हो जाएगा? स्ट्रेप्टोकॉकस निमोनी। क्या लिखेंगे? स्ट्रेप्टोकॉकस, बड़े प्यार से लिखिएगा सर, स्ट्रेप्टोकॉकस निमोनी, ठीक है, स्ट्रेप्टोकॉकस निमोनी, इसके वजह से ही निमोनिया नामक बीमारी आपका होता है। बात समझ में आया? क्लियर है? और साथ साथ ये भी याद रखिएगा कि हीमोफिल्स, हीमोफिल्स नाम का एक इन्फ्लुएंजा है, हीमोफिल्स नाम का एक इन्फ्लुएंजा है, जिस इन्फ्लुएंजा से आपको यह निमोनिया रोग देखने को मिलेगा। ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर है ना? बहुत अच्छे से समझ में आई सभी को, बहुत बढ़िया। बात करें लीवर की। अब सर मैंने कहा कि लीवर आपका सूज जा रहा है, सूजन हो जा रहा है, क्यों उसमें वो इतना ज्यादा स्वेल क्यों जा रहा है, सूज क्यों जा रहा है? तो भैया आपका यकृत अगर सूज रहा है, इसका मतलब है कि वह किसी न किसी रोग से पीड़ित है। उस रोग का नाम होता है हिपेटाइटिस। उस रोग का नाम क्या होता है? हिपेटाइटिस हो जाएगा। क्या हो जाएगा? हिपेटाइटिस। बात समझ में आया? तीन क्वेश्चन क्लियर हो गए, बहुत बढ़िया। चौथा सवाल, चिकन पॉक्स जो रोग है यह किसके कारण होता है? यह जल्दी से एक बार मुझे बताइएगा, चिकन पॉक्स जो रोग है यह किसके कारण होता है?
सभी लोग बताएंगे, ठीक है। इसके साथ साथ हमने ये पूछा टीबी रोग के बारे में जरा सा बताइएगा। हमने लिखा सर टीबी जो नाम का डिजीज, जिसे ट्यूबरकुलोसिस कहा जाता है, जिसे आपका ट्यूबरकुलोसिस कहा जा रहा है, बात समझ में आ रहा सभी को, ठीक है, क्षय रोग जिसे कहा जा रहा है। तो यह जो आपका क्षय रोग होता है, ट्यूबरकुलोसिस होता है, यह बताइए कि यह आपके शरीर के किस अंग पर, यानी आपके शरीर के बॉडी पे किस ऑर्गन पर इफेक्ट करता है, किसको प्रभावित करता है, शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है, जरा यह भी बताइएगा, किस अंग को प्रभावित करता है, इफेक्टफुल बनाता है, बताइए जल्दी से। सबसे ज्यादा असर शरीर के किस भाग पे पड़ेगा यदि आपको टीबी हो गया या फिर आपको ट्यूबरकुलोसिस नामक रोग हो गया। इस क्वेश्चन का जवाब देना है। इस सवाल का जवाब मैं खुद बता देता हूं सर, क्या हो जाएगा जल्दी से बताइए जी। किसके कारण होता है? वीजेबी के कारण होता है। क्या होता है? वीजेबी। क्या लिखेंगे सर? बीजेपी नहीं बोला मैंने, बोला वीजेबी सर। मैंने क्या बोला? मैंने बोला वीजेबी के कारण होता है, ठीक है। अब आप बोलोगे सर ये वीजेबी क्या है, ये कौन सा वायरस होता है, जरा मुझे बताइए। तो मैं कहूंगा सर वेरीसेला जोस्टर वायरस। इसका नाम क्या हो जाएगा? वेरीसेला, पूरा नाम लिखिएगा sir, varicella zoster zoster virus, ठीक है। ये क्या है? वेरीसेला जोस्टर वायरस होता है, जिस वजह से चिकन पॉक्स नामक बीमारी होती है, ठीक है। बहुत बढ़िया। यह किस पर प्रभावित करेगा? फेफड़ों पर, है ना, ठीक है, फेफड़ों पर। बहुत बढ़िया, ठीक है। तो याद रखिए यह फेफड़ों पर यानी आपके लंग्स पर प्रभावित करता है। सभी लोग सेशन को एक बार लाइक कर दीजिए, जितने भी स्टूडेंट हैं अटेंडेंस के तौर पर एक बार लाइक कर दीजिए आप सभी लोग, है ना। चलिए, तो लंग्स यानी फेफड़ा हो जाएगा। बात समझ में आया? बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही है। चलिए आगे चलेंगे। सवाल का जवाब सभी ने देख लिया है बहुत अच्छे से, चिकन पॉक्स भी आपने देख लिया। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने, यह बताइए कि कौन सी आधारभूत इकाई 1820 में खोजी गई तथा जो प्रति सेकंड विद्युत धारा के कुलम्ब को दर्शाती है। 1820 में खोजी गई वो कौन सी है, इसमें से इकाई कौन सी यूनिट है जो कि इलेक्ट्रिक करंट पर सेकंड को दर्शाया जाता है। बहुत ही बेहतरीन सवाल है, जरा एक बार ट्राई कर लेना सर, जरा एक बार ट्राई कर लीजिएगा फटाफट, ठीक है। चलिए मेरा एक सवाल है सर, मैंने ना एम्पियर को देख लिया, अब मेरे मन में सवाल आया, क्या आया जरा बताइएगा। एक एम्पियर है ना, मैंने लिखा सर एक एम्पियर कितने इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है। मैंने कहा सर एक एम्पियर आपका कितने इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है, जरा बताइए सर कितने इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है, एक बार जरा अच्छे से बता दीजिएगा सर, बराबर होता है। चलिए सर जरा एक बार यहां पे सवाल का जवाब दीजिएगा। मैंने कहा एक एम्पियर कितने इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है, जल्दी से बताइएगा।
ठीक है। उसके साथ साथ मुझे यह बताइएगा SI unit of electric current की बात करेंगे, ठीक है। SI unit of electric current जो होता है आपका एसआई यूनिट ऑफ, यानी कि विद्युत धारा की अगर एसआई मात्रक पूछी जाए, SI unit of electric current, ठीक है, SI unit of electric current, ठीक है, तो बताइए यह किस, ये जो एसआई यूनिट है यह किसके बराबर होता है। चलिए दो सवाल आपके सामने सर, बताइए। अब देखो यहां पे ना सवाल का जब बहुत आसान है क्योंकि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही हो जाएगा, एम्पियर बिल्कुल सही आप लोग बताओगे, है ना, बिल्कुल सही आपने बताया कि सर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एम्पियर हो जाएगा। क्लियर है। अब मैंने सवाल, मेरा सवाल क्या रहा, मैंने कहा एक एम्पियर में ये एक, ये एक एम्पियर जो है कितने इलेक्ट्रॉन के बराबर होगा, तो आप बुलाओगे सर 6.24, केवल इतना ही याद रखना। वैसे तो बहुत है कि six point two four zero one five zero seven nine four इस one five zero nine zero seven four ऐसे है, पर आपके लिए इतना याद रखोगे, ठीक है सर। तो six point two four into ten to power eighteen into ten to power eighteen electron के बराबर होता है। बात समझ में आया? यह समझ में आया सभी को? Ten to power nineteen sir वो आप जो बता रहे हो ना वन पॉइंट सिक्स सेवन इंटू, वो एक इलेक्ट्रॉन की मात्र, मात्रा को बता रहे हो, वो एक इलेक्ट्रॉन की वैल्यू को बता रहे हो। यहां मैंने एक एम्पियर के वैल्यू की पूछी है जो इलेक्ट्रॉन के बराबर होता है, ठीक है सर, बहुत बढ़िया। अब मेरा सवाल बना sir I is equal to क्या होता है, Q upon T. I is equal to क्या होता है sir, Q upon T. Q का मतलब क्या होगा सर, चार्ज होगा। टी का मतलब क्या होगा सर, टाइम, यानी क्या हो जाएगा, टाइम हो जाएगा। क्या हो जाएगा, टाइम हो जाएगा। चार्ज का एसआई यूनिट क्या होता है सर, चार्ज का एसआई मात्रक क्या होता है बताइए जल्दी से। टाइम का एसआई मात्रक क्या होता है, सेकंड होता है। टाइम का क्या होता है, सेकंड होता है। चार्ज का क्या होता है सर, कुलम्ब होता है। क्या होता है सर, कुलम्ब होता है। तो कुलम्ब पर सेकंड नहीं हो सकता क्या, कुलम्ब पर सेकंड नहीं हो सकता क्या? बिल्कुल हो सकता है सर। तो कुलम्ब पर सेकंड याद रखिएगा सर, है ना, यहां पर याद रखिएगा coulomb per second, coulomb per second जो है ये आपका यहां पे एसआई यूनिट इलेक्ट्रिक करंट का बताओगे। बात समझ में आया? पेपर में ऐसे ही पूछेगा सर आपसे, ठीक है। इस सवाल का जवाब पता चल गया ना, बहुत बढ़िया। तो ऑप्शन नंबर डी आप सभी लोग आज के बाद याद रखेंगे। चलिए अगला सवाल देखिएगा जरा, भौतिक मात्रा ज्योति की इकाई क्या है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। What is the physical unit of physical quantity light. चलिए सर, लाइट की फिजिकल क्वांटिटी पूछ रहा है, लाइट की फिजिकल क्वांटिटी पूछ रहा है, बताओ जरा सा। बहुत अच्छा सभी लोग कर रहे हो, एक बार सेशन को ना लाइक भी कर दो। मैंने कहा था अटेंडेंस यहां पर पूरा प्रॉपर होना चाहिए, आराम से पढ़ो, घबराए नहीं, जवाब दो बस आप लोग, है ना। चलिए साथ साथ अब मेरे सवाल का जवाब दीजिए। मैंने लिखा सर लक्स, ये लक्स वो नहीं है जो आप समझ रहे हो सर, ये एक एसआई मात्रक है। ये लक्ष्य क्या है? ये एसआई मात्रक है। यह किसका एसआई मात्रक है बताना जरा। लक्ष्य जो है सर यह किसका एसआई मात्रक होगा? वेरी गुड, बहुत बढ़िया, नन ऑफ द अबव भी आ रहा ऑप्शन में भाई, बहुत अच्छे मेरे दोस्त, बहुत बड़े भैया, बहुत बढ़िया भैया मेरे, बहुत शानदार। अब देखो जरा सा यहां पर ना, अगर मैं ये कहता हेनरी जो है ये एसआई मात्रक होता है, ये मात्रक एसआई किसका होता है, तो हमारा विद्यार्थी थोड़ी देर के लिए सोचता जरूर कि सर ये भी आप पूछ लिए, ये भी आप पूछ रहे, ये तो मैंने पहली बार सुना है, क्या करूंगा मैं। बेटा बिल्कुल बताया जाएगा, है ना। चलो वेबर भी बताओ सर, वेबर किसका एसआई यूनिट है, वेबर किसकी एसआई मात्रक है? चलो सर एक बार ट्राई कर लो, एक बार कोशिश कर सकते हो, सभी के सभी कोशिश कर सकते हो। ऑप्शन नंबर डी सभी बता रहे हो, बहुत अच्छे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। सर यही सवाल मैंने यहां पूछा जो सवाल आप यहां देख रहे थे, ऑप्शन नंबर बी, इसका मतलब आपको यह नहीं पता था। तो लक्स जो होता है ये आपका लाइट का होता है, ज्योति का होता है लक्स, ठीक है, पहली बार सुना होगा आप सभी ने, ज्योति का होता है, आपने पहली बार सुना होगा सर पेपर में, है ना, कोई बात नहीं, पहली बार सुना पर याद तो रहा, ठीक। हेनरी की बात करेंगे जरा, हेनरी का बता दीजिए सर, वेबर का बता दीजिए, है ना। मोल किसका एसआई यूनिट होता है सर? मोल की अगर बात करें, मोल किसका एसआई मात्रक है, मोल किसका जो है एसआई मात्रक होता है, जल्दी से बताइए। ये मोल जो है, ये जो आप मोल देख रहे हो, यह किसकी एसआई यूनिट है, बताइए सर। यहां देखिए हेनरी की बात करें सर तो हेनरी कैपेसिटेंस का होता है। हेनरी किसका होता है? कैपेसिटेंस का होता है। अगर आप फिजिक्स पढ़े होंगे बेहतरीन तरीके से, सॉरी कैपेसिटेंस इंडक्टेंस का, सॉरी इंडक्टेंस का होता है। अगर आप फिजिक्स पढ़े होंगे तो उसमें आपने इंडक्टेंस पढ़ा होगा, उसमें आपने पढ़ा होगा इंडक्टेंस। जैसे कैपेसिटेंस होता है वैसे ही एक इंडक्टेंस भी होता है, है ना। पढ़ा है सभी ने ना, जल्दी बताइए, पढ़ा है सभी ने ना, जिसे प्रेरकत्व कहते हैं। क्या कहते हैं सर? प्रेरकत्व कहा जाता है, ठीक है, प्रेरकत्व कहा जाता है। क्लियर? अच्छा सर वेबर की बात करें तब इसे मैग्नेटिक फ्लक्स का होता है, चुंबकीय फ्लक्स का होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स होता है सर, मैग्नेटिक फ्लक्स होता है। मैग्नेटिक फ्लक्स का एसआई यूनिट जो होता है चुंबकीय फ्लक्स का, वो वेबर ही माना जाता है। क्लियर है सभी को? अच्छे से समझ में आया? बहुत बढ़िया। सर इसका बता देते, मोल की बात कर रहे हैं तो भैया मोल का जो एसआई यूनिट होता है ना, वो होता क्या है? वो होता है एक पदार्थ देखते हैं, कोई सबस्टेंस देखते हैं, उस सबस्टेंस का जो अमाउंट होता है, एक पदार्थ की जो मात्रा होती है, उसका एसआई मात्रक मोल ही माना जाता है। तो एक पदार्थ की जो मात्रा होती है, इस चीज को लिख लीजिएगा सर, पेपर में जैसे आपके आया ठीक वैसा ही लिखा जा रहा है। तो यानी amount of substance, amount of substance, ठीक है, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस की बात कर रहा है, एक पदार्थ की मात्रा की बात कर रहा है, ठीक है सर।
बहुत बढ़िया, बिल्कुल सही सर, बहुत बढ़िया, ठीक है। चलिए तो यहां पे सभी सवालों का जवाब आपने दे दिया, मैग्नेटिक फ्लक्स भी आप दे रहे हो, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हैंड रेज करके बच्चा विद्यार्थी हमारा बता रहा है, बिल्कुल सही। मैटर नहीं कह सकते सर, एक स्मॉल क्वांटिटी में एक सबस्टेंस की बात करेंगे, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिएगा, आराम से संभाल के जवाब दीजिएगा। सापेक्ष आर्द्रता को किसकी सहायता से मापा जाता है, यानी रिलेटिव ह्यूमिडिटी की बात कर रहा है, is measured with the help of क्या हो जाएगा सर, इसको किससे मापा जाएगा बताइए सर। मेरे से एक सवाल में दस सवाल होते हैं, ये हमेशा एक बात याद रखिएगा, साइंस का मेरा एक सवाल दस सवाल के बराबर होता है सर, वो दस सवाल बनते हैं यहां से, ठीक है, और उनको आपको करना पड़ेगा sir. Hygrometer, hygrograph, tension meter, tensiometer या फिर आपका पीजो पीजो इलेक्ट्रिक मीटर। चलिए सर बताइए जल्दी से, अच्छा सवाल है, बेहतरीन सवाल है सर, बताइए जरा सा, मुझे एक सवाल का जवाब दीजिएगा। अगर आपने इतनी पढ़ाई कर रखी है सर तो मुझे एक बात बात, बात बताइएगा, मतलब मुझे एक बात बताइएगा, वातावरण जानते हैं सभी लोग, मतलब जिसे एटमॉस्फेयर कहते हैं, है ना, तो ये बताइए एटमॉस्फेयर की ह्यूमिडिटी जो होती है, एटमॉस्फेयर की जो ह्यूमिडिटी होती है यानी वातावरण की जो आर्द्रता होती है सर, इसको किससे मापा जाता है? वातावरण की जो आर्द्रता होती है इसको किससे मापा जाता है? जरा एक बार ट्राई कर लेना सर, एक बार ना सभी के सभी ट्राई कर लो भैया, फिर बाद में तुम कहोगे गुरुजी ऐसे नहीं तो वैसे, वैसे नहीं तो ऐसे, है ना, तो ये आपकी कमी हो जाएगी, ठीक है। बताओ जरा सा, इतना बढ़िया गुलाब जामुन है, इसको लपेट लो एक बार में, लपेट लो बस एक बार, चाहे जैसे करके, ठीक है। अच्छा गुरुजी एक सवाल और आया, हमने कहा कोई बात नहीं, ध्वनि की तीव्रता होती है कि नहीं? हाँ सर होती तो है। ध्वनि की तीव्रता होती है कि नहीं? हाँ सर होती तो है। तो भैया इसको कैसे मापोगे, इसको किससे मापा जाएगा, ध्वनि की तीव्रता किससे मापा जाएगा बताइए सर, सवाल का जवाब दीजिए जल्दी से जी। मृदा की नमी, सॉइल जो होता है, लोग कहते हैं मिट्टी बहुत नमी लग रही है, बहुत नमी है मिट्टी में आज, तो वो जो मिट्टी में नमी होती है, मृदा की नमी किससे मापी जाएगी सर? मृदा की जो नमी है, इस नमी को मापने वाला यंत्र बताइए सर, कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जिससे आप एक मृदा की नमी को भी माप सकते हैं, बताइए सर। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। और एक सवाल और आ रहा है सर, अगर आप बुरा ना माने तो मैं पूछना चाहूंगा, सूर्य की तीव्रता होती है ना, तो सूर्य के जो सूर्य का किरण होता है उसकी एक तीव्रता होती है, सूर्य किरणों की जो तीव्रता है वो निर्धारण करने हेतु बताइए कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है? सूर्य की जो किरणें हैं सर, सूर्य के किरणों की, है ना, सूर्य के किरणों की जो तीव्रता निर्धारण की जाती है, जो आपके सन के रेज होते हैं, सन रेज की अगर बात करें तो उनकी जो तीव्रता निर्धारण की जाती है, जो फिक्स किया जाता है, वो किसके द्वारा आपका मापा जा सकता है बताइए?
वो किसके द्वारा मापा जाएगा? बहुत गजब गजब का क्वेश्चन है सर, इसको पढ़ने का आपको पढ़ना ही पड़ेगा सर। पेपर निकालने के लिए, पेपर निकालना है तो आपको क्लास में आकर पढ़ना ही पड़ेगा, जवाब देना आपको पड़ेगा ही पड़ेगा। यहां पर पायरेहिलियोमीटर आ रहा है, पायरहेलियोमीटर कहां पे लिखा हुआ है भाई? ये आपका बेटा पीजो इलेक्ट्रिक मीटर लिखा हुआ है, है ना। इस सवाल का जवाब पीजो इलेक्ट्रिक तो नहीं होगा क्योंकि यहां पर सापेक्ष आर्द्रता पहले दे दिया, तो मुझे पता है हाइग्रोमीटर होगा, मुझे पता है कि हाइग्रोमीटर होगा। बात समझ में आया? और यही सवाल मैंने इस तरीके से लिखा है, यही सवाल जो आप यहां देख रहे हो, इसी सवाल का जवाब मैंने इस कुछ इस प्रकार लिखा है, ठीक है। समझ में आई बात? ठीक है, तो यानी कि यहां पर भी सवाल का जवाब क्या हो जाएगा सर? हाइग्रोमीटर होगा। क्या हो जाएगा सर? हाइग्रोमीटर हो जाएगा, ठीक है। मैंने कहा ध्वनि की तीव्रता मापनी है, बताइए जल्दी से क्या करेंगे आप? ध्वनि की तीव्रता मापनी है, जल्दी से बताइए क्या करेंगे आप? आप कहोगे सर ऑडियोमीटर। आप क्या कहोगे सर? ऑडियोमीटर। बात समझ में आया? ध्वनि की तीव्रता क्या करोगे? ऑडियोमीटर। सर मृदा की नमी किससे मापेंगे? टेंसियोमीटर। किससे मापोगे सर? टेंसियोमीटर। लिख लीजिएगा, अच्छे से समझ लीजिएगा, टेंसियोमीटर, ठीक है। उसके साथ साथ यहां पर सूर्य की किरणों की अगर बात करें तो यहां पर क्या हो जाएगा? एक्टिनोमीटर। क्या हो जाएगा सर? एक्टिनोमीटर। एक ही बार में आपको सारे के सारे इंस्ट्रूमेंट मैंने पढ़ा रहा हूं, एक ही बार में सर, एक ही बार में बता रहा हूं मैं आपको। समझ रहे हैं सभी लोग? समझ रहे हैं सभी लोग ना? ठीक है जी, क्लियर हो रहा है सभी को? बहुत बढ़िया, ठीक है। अब सुनिएगा, पानी की सतह पर, सुनिएगा जरा ध्यान से, पानी की सतह पर अगर तेल पाया गया, ध्यान से सुनिएगा सर, अगर मैं तुमसे यह कहूं कि पानी की सतह पर, पानी की सतह पर अगर तेल दिखाई दे, पानी की सतह पर अगर तेल दिखाई दे, तो सर एक बार सेशन शेयर करो इसी बात पे, इस क्वेश्चन पे सेशन को शेयर करो। बेहतरीन सवाल है, बेहतरीन सवाल है सर, ठीक है। तो पानी की सतह पर जो उपस्थित तेल है, ठीक है, जो उपस्थित तेल है, आखिर इस उपस्थित तेल की अगर बात करें तो बताइए उपस्थित तेल के लिए आप इसका मापन कैसे करेंगे कि पानी के सतह पर वो तेल उपस्थित है या नहीं? इसके लिए आप कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करेंगे, कौन सा आप समझिए, यहां पर इंस्ट्रूमेंट की बात कर रहा है ना, तो जरा एक बार ट्राई कर लो सर, यहां पर जल्दी से एक बार ट्राई कर लीजिए बच्चा। क्या हो सकता है मेरे दोस्त? ग्रेवी मीटर होता है। क्या होता है सर? भैया मेरे ग्रेवी मीटर बताओगे, क्या बताओगे? ग्रेवी मीटर बताओगे। क्लियर है? क्या बताओगे? गैल्वेनोमीटर नहीं होगा, वो ग्रेवी मीटर होता है। वो क्या होता है? ग्रेवी मीटर होता है सर। बात समझ में आ रहा है?
क्लियर है? बहुत बढ़िया। जल्दी से बताइएगा, वायु तथा गैस, वायु तथा गैस है ना, वायु तथा जो गैस होती है यानी एयर और आपके गैस की बात करें, ध्यान से सुनिएगा, इनके घनत्व की अगर बात करें, इनके डेंसिटी की अगर बात करें, इनके घनत्व की अगर बात करें, इनके डेंसिटी की बात करें, उसको कैसे मापा जा सकता है सर? वायु और गैस के जो डेंसिटी है, एयर और आपकी जो गैस है, इसकी डेंसिटी को मेजर करने के लिए, मापने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करोगे? यह भी एक सवाल है। चलो जल्दी से बताओ भैया, यहां पे एक बार आप सभी ट्राई कर लो, बाकी मेरे ऊपर छोड़ देना, बाकी मेरे ऊपर छोड़ देना सर। वायु यानी एयर, एयर को जरा घुमा दो बस, एरोमीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एरोमीटर हो जाएगा। क्या हो जाएगा सर? एरोमीटर हो जाएगा, यानी एयर को घुमाना है बस, ठीक है, एरोमीटर हो जाता है। समझ में आई बात? बहुत बढ़िया सर, बहुत अच्छे। एक एक चीज देख लो सर। आप कहते हो क्वेश्चन कहाँ है सर, देखो क्वेश्चन एक दो तीन चार पांच छह सात, आपको एक सवाल के सात सवाल मिल रहे हैं सर, इससे बेटर कुछ भी नहीं होता, ठीक है। बात समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा एक आनुवंशिक विकार नहीं है? चलिए बताइए, इनमें से कौन सा एक आनुवंशिक विकार नहीं है सर? जल्दी से जवाब देना। डाउन सिंड्रोम होगा, रंग दृष्टिहीनता होगा, एड्स होगा, या फिर आपका थैलेसीमिया होगा। जी बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बताइए जल्दी से एक बार इस सवाल का जवाब दीजिए, ठीक है, जल्दी बताइएगा, जल्दी से बताइए, जल्दी से मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए। इसमें से ऐसा कौन सा डिजीज है, कौन सा आनुवंशिक रोग है जिसे ट्राइसोमी 21 के नाम से जाना जाता है, जिसे ट्राइसोमी 21 के नाम से जाना जाता है? इसमें से कौन सा ऐसा डिजीज है जिसे ट्राइसोमी 21 भी कहा जाता है? चलिए सर बताइए जरा सा, ट्राइसोमी 21 इसमें से किस रोग को कहा जाता है? एक सवाल मेरा यह रहेगा आपसे, बताइए जी, जल्दी से बताइएगा। एक सवाल आपसे और पूछूंगा सर, इसमें से ऐसा कौन सा रोग है जो कि आनुवंशिक रक्त विकार है? आनुवंशिक यानी आपका जेनेटिक ब्लड डिसऑर्डर की बात कर रहा है, आनुवंशिक रक्त विकार रोग है, आनुवंशिक रक्त विकार ब्लड डिसऑर्डर का डिजीज माना जाता है। कौन सा इसमें से डिजीज होगा, कौन सा रोग होगा इसमें से सर जो आनुवंशिक रक्त विकार रोग माना गया है? बताइए, जो कि अस्वाभाविक रूप का निर्माण हो जाती है, अपने मन से निर्माण हो सकती है सर, अस्वाभाविक रूप का निर्माण करती है, बताइए सर, इसका जवाब दीजिए। साथ साथ मुझे बताइए, पटाऊ सिंड्रोम को, पटाऊ सिंड्रोम का नाम आप सबने सुना होगा, जैसे आपने डाउन सिंड्रोम सुना वैसे मैंने पूछा आपसे पटाऊ सिंड्रोम, बताइए सर पटाऊ सिंड्रोम का दूसरा नाम क्या है? पटाऊ सिंड्रोम का दूसरा नाम क्या है सर? ये पटाऊ सिंड्रोम है, वो पटाऊ नहीं है। चलिए सर ट्राई कर लेना एक बार। एड्स भी आ रहा है और थैलेसीमिया भी साथ में आ रहा है।
अब देखिए सर, यहां पे सवाल का जवाब मैं बताता हूं, आप लोग ध्यान से समझना सर। इस सवाल का जवाब जितने लोग ने कहा सर एड्स होगा, मैं कहूंगा सर बिल्कुल आपने सही बताया, आपने बिल्कुल सही बताया सर, ठीक है, आपने बिल्कुल सही बताया। ये सब एक आनुवंशिक रोग आप बता रहे हो, बहुत अच्छे। फिर मैंने कहा एड्स आपका आनुवंशिक रोग नहीं है सर, यह किससे होता है बताइए सर, ये एड्स आपका किस वायरस से होता है सर, कौन सा वायरस जिम्मेदार है, कौन सा वायरस जिम्मेदार है इस रोग के लिए, कौन सा वायरस जिम्मेदार है एड्स नामक रोग के लिए सर। चलिए पहले तो इसका ही जवाब दे दीजिए। पटाऊ सिंड्रोम की बात कर लेते हैं, जो कि आप पहली बार सुन रहे होंगे शायद। इसका दूसरा नाम होता है ट्राइसोमी थर्टीन, इसका दूसरा नाम होता है ट्राइसोमी थर्टीन, ठीक है, बात समझ में आया। पेपर में यह लिखेगा, यह समझ लेना बस। डाउन सिंड्रोम को कहा जाता है ट्राइसोमी 21, डाउन सिंड्रोम को कहा जाता है ट्राइसोमी 21। बात समझ में आया। यह भी एक जेनेटिक डिसऑर्डर आपका आता है, क्लियर है, बहुत बढ़िया, ठीक है, ठीक। अच्छा ये बताइए, आनुवंशिक जो रोग होता है यानी आपका जेनेटिक डिसऑर्डर जो होता है, आनुवंशिक जो रोग होता है, जेनेटिक डिसऑर्डर जो होता है, ये रोग आपका जल्दी से बताइएगा, आनुवंशिक जो रोग हो रहा है यह किसके गड़बड़ी के होने की वजह से होता है, किस चीज के गड़बड़ होने से यह आपका रोग हो जाता है। जेनेटिक डिसऑर्डर जो हो रहा है, यह आनुवंशिक रोग किस चीज के होने से हो रहा है, इस सवाल का जवाब मुझे सभी लोग फटाफट दे और सेशन को लाइक शेयर करते रहे, सेशन को लाइक शेयर करते रहे। देखिए सर, मैं ना पढ़ाने में ज़्यादा बिलीव करता हूँ, मैं ना हंसी मजाक, ये आके यहाँ पे जो है नाच गाना, कूदना फादना, गाना चिल्लाना, ये नहीं होता सर। मैं पढ़ाने के लिए, मेरे स्टूडेंट पढ़ने के लिए बने हैं सर, पढ़ने के लिए, ठीक है। अब यहां देखो, आनुवंशिक रक्त विकार की बात कर रहा है। आनुवंशिक रक्त विकार क्या है? थैलेसीमिया हो जाएगा। क्या हो जाएगा? थैलेसीमिया हो जाएगा। बात समझिएगा कि थैलेसीमिया जो है, थैलेसीमिया आपका आनुवंशिक रक्त विकार रोग माना गया, ठीक है, क्लियर है सभी को, बहुत बढ़िया। अब यहां पर जहां पे सवाल आए जेनेटिक डिसऑर्डर में क्रोमोसोम आप लोग जिम्मेदार दे रहे हैं, नहीं सर, ऑप्शन में अगर जो क्रोमोसोम दे रखा है, डीएनए दे रखा है, आरएनए दे रखा है, जेनेटिक मटेरियल किसे कहा जाता है? जेनेटिक मटेरियल आनुवंशिक पदार्थ में किसे माना गया है? डीएनए को माना गया। तो गड़बड़ी किसकी गड़बड़ी से ये रोग होगा? डीएनए की गड़बड़ी से होगा। तो यह कहने का मतलब है डीएनए हो जाएगा। बात समझ में आया? ठीक है, डीएनए के कारण, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया। कुछ एक दो स्टूडेंट बहुत सही बताए, डीएनए होगा। एड्स की बात करें सर, तो एड्स का जो वायरस रोग हो रहा है सर, ये ना एचआईवी आप जानते होंगे, human immuno deficiency of virus, तो ये आपका हो जाता है सर। क्लियर है? ठीक है, एक वायरस और याद रखिएगा रेट्रो, एक वायरस और याद रखिएगा सर रेट्रो, अगर यह दिख जाए तो यह भी एड्स के लिए ही जिम्मेदार है। क्लियर सर?
बहुत बढ़िया। अब एक बार में सारे रोग पढ़ लीजिए। विषाणु जनित होने वाले रोग यानी वायरस से होने वाले रोग, विषाणु जनित। आप लोग भी बताएंगे कितने ऐसे रोग हैं जो विषाणु के द्वारा वायरस से फैलते हैं। सबके नाम लिखना शुरू कर दीजिए सर। विषाणु जनित रोग एक बार में ही सारा कुछ पढ़ेंगे सर, एक बार में ही सब कुछ पढ़ा जाएगा, ठीक है। चलिए सर शुरू हो जाइए। कौन कौन से रोग है सर जो वायरस के द्वारा होते हैं? तो सबसे पहला लिखेगा इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा रोग। एक होता है पोलियो, है ना, एक होता है इन्फ्लुएंजा, एक होता है पोलियो। लिख पा रहे हैं सभी लोग, लिख पा रहे हैं ना सर? बिल्कुल। उसके बाद लिखिएगा आपका हर्पिस, हर्पिस नामक रोग होता है। क्या होता है? हर्पिस नामक रोग हो सकता है, ठीक है, हर्पिस नामक रोग हो गया। उसके बाद खसरा, आपका खसरा रोग होता है सर, जिसे मिसेल्स कहा जाता है। क्या हो जाता है सर? खसरा रोग हो जाता है, मिसेल्स कहा जाता है। आपका रेबीज वायरस हो गया, रेबीज नामक रोग हो गया सर, रेबीज हो गया, तो ये भी आपका वायरस से होने वाला रोग है। लिख पा रहे हैं सर सभी लोग? ठीक है। तो ये सारे वो रोग हैं जो वायरस के द्वारा होते हैं, विषाणु जनित रोग होते हैं, ठीक है। बात समझ में आया सर? देख लेना, इससे इससे बेहतरीन मैं तो कहता हूं सर क्वेश्चन छोड़ो, ये पूरा का पूरा एक नोट्स आपको मिल रहा है, पूरा ये नोट्स मिल रहा है सर, ये आपको ना एक नोट्स मिल रहा है, बस पकड़ने की आवश्यकता है, लपेट लो पूरा। आगे चलो, आगे चलो जरा सा, बहुत बढ़िया, आगे चलिए। इनमें से किस प्रकार के जीव में स्वपोषी पोषण पाया जाता है? यानी the autotrophic nutrition is found in which of the following types of organism. चलिए सर जरा सा इस बार इस पे भी खेलते हैं एक बार, है ना, एक बार इस पर भी खेलते हैं। मुझे बस ये बताइए, न्यूट्रिशन के प्रकार जरा बता देते, न्यूट्रिशन कितने प्रकार का होता है सर? देखना आधे लोग कहेंगे सर चार प्रकार का होता है, मैंने पढ़ा है, मैंने पढ़ा है सर। चलिए बताइए सर, न्यूट्रिशन के टाइप्स पूछ रहा हूं मैं, यानी कि आपका प्रकार पूछ रहा हूं, कितने प्रकार के पोषण होते हैं, कितने प्रकार के न्यूट्रिशन होते हैं, जरा बता देते आप, बड़ा कृपा करते सरकार। सेशन को आगे ले चलो भैया, है ना, सेशन अब क्या पढ़ोगे, अब देखो इसमें लपेटो ना जरा सा, क्या पूछ लिया, ऐसा कुछ भी नहीं पूछा। ऑटो का मतलब होता है, ऑटो का मतलब होता है सेल्फ यानी स्वयं, और ट्रॉफिक का मतलब होता है न्यूट्रिशन यानी पोषण। तो जो खाना स्वयं बना लेता है वही तो ऑटोट्रॉफिक होगा ना, क्यों गलत कह रहे तो बताओ, है ना, बिल्कुल। तो बताइए फिर, बताइए, चलिए बताइए, मुझे बताइए ऑटोट्रॉफिक में किस रंग का वर्णक पाया जाता है, किस रंग का वर्णक पाया जाता है, किस रंग का वर्णक पाया जाता है ऑटोट्रॉफिक में? जो आपका वर्णक पाया जाता है, आपका जो पिगमेंट पाया जाता है, किस रंग का पाया जाता है? चलिए सर जरा सा इस पे ट्राई करिएगा एक बार, ठीक है, जल्दी से बताइए।
बताइए सर। को और ऑटोट्रॉफिक का ना मुझे एक बार एग्जांपल भी बता, कौन कौन से ऐसे हैं जो ऑटोट्रॉफिक के न्यूट्रिशन होते हैं। उदाहरण ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन, स्वयं पोषण वाली बात कर रहे हैं। चलिए जल्दी से बताइए सर, सेशन को ना सात आठ सौ के करीब ले चलिए और मजा आएगा। लाइक करिए सर फटाफट, मजा आ रहा है तो लाइक का अटेंडेंस देते रहिए। छह सौ तिरालीस लोगों, चाहोगे तो आठ सौ नौ सौ पहुंचा दोगे आज सर। इतना बेहतरीन सेशन नहीं हो सकता सर किसी का। जी बताइएगा जरा। ग्रीन होता है जी, बहुत बढ़िया सर। देखिएगा न्यूट्रिशन ना पहले तो दो ही प्रकार पढ़ना, एक होता है सर ऑटोट्रॉफिक, एक होता है ऑटोट्रॉफिक जिसे आप लोग कहते हो आपका स्वपोषी, और एक होता है सर हेट्रोट्रॉफिक जिसे कहते हो परपोषी। क्या कहते हो? हेट्रोट्रॉफिक। जो दूसरे पे निर्भर है पोषण के लिए वो हेट्रोट्रॉफिक, जो स्वयं खाना बना के पोषण खा के पोषण बना लेता है वो ऑटोट्रॉफिक। बात समझ में आया? और हेट्रोट्रॉफिक कितने प्रकार का सर? तीन प्रकार का होता है। एक होता है सेप्रोफिटिक, ठीक है, एक होता है सेप्रोफिटिक, एक होता है पैरासिटिक। लो सर पूरा डिटेल ले लो आज, आज तुम लोग देख लो सर इसे कहते हैं पूरा, ठीक है। एक होता है होलोजोइक। जल्दी से बताइएगा मुझे, बस इतना बताइए कि हेट्रोट्रॉफिक में तो हम आते हैं, पर मानव इनमें से किस में आएगा? इन तीनों में से मानव किस में आने वाला है? होलोजोइक में आएगा, पैरासिटिक में आएगा या सेप्रोफिटिक में आएगा सर? इसका एग्जाम्पल जरा बता दीजिएगा, इसका भी एग्जाम्पल बता दीजिए उदाहरण, और इसका भी उदाहरण बता दीजिए सर। जरा तीनों ट्राई कर लो सब लोग, फिर मैं बताता हूं लेवल क्या होती है सर साइंस की। अमीबा पैरामीशियम, वाह बहुत बढ़िया सर। देखिए जरा सा ऑटोट्रॉफिक में ना बैक्टीरिया आते हैं सर। कौन आता है मेरे दोस्त, मेरे भैया? जीवाणु, यानी आपका बैक्टीरिया हो जाएगा, ठीक है, यानी आपका बैक्टीरिया हो जाएगा। साथ साथ आपका और कौन आ जाएगा? बैक्टीरिया एंड यानी आपका साइनोबैक्टीरिया आ जाएगा, जिसे आप सब किस नाम से जानते हैं? साइनोबैक्टीरिया का दूसरा नाम बताइए। साइनोबैक्टीरिया का दूसरा नाम सर ब्लू ग्रीन एल्गी होगा। क्या होगा? नील हरित शैवाल होगा, ब्लू ग्रीन एल्गी होगा, नील हरित शैवाल होगा। यह बात समझ में आ गया? ठीक है सर, बहुत बढ़िया। किस रंग का होता है? हरे रंग का होता है, हरा रंग डाला, ठीक है, क्लोरोफिल हो जाएगा। ठीक है सर, बात समझ में आया। फोटोसिंथेसिस का काम करेगा, प्रकाश संश्लेषण इसमें होगा, हंड्रेड परसेंट होगा। ठीक, इसका जवाब देना जरा सा। देखिए सर, जो आपका फंजाई है, यानी जो आपका कवक है, जो आपका ईस्ट है, यानी जो आपका खमीर है, ठीक है, खमीर हो गया, कवक हो गया, ये सेप्रोफिटिक होते हैं। ये क्या होते हैं? सेप्रोफिटिक होते हैं। होलोजोइक में कौन आता है सर? तो आपका आता है मैन। होलोजोइक में कौन आता है? मनुष्य, आदमी, मानव, ठीक है। अच्छा, डॉग इसमें आता है, यानी कुत्ता जो होता है, डॉग जो होता है वो भी आता है। अमीबा आता है आपका, अमीबा भी आपका होलोजोइक होता है, ठीक है। तीनों नाम लिख लेना, तीनों नाम पढ़ के जाना। तीसरा मैंने बोला, दूसरा मैंने बोला parasitic sir, plasmodium sir, plasmodium है ना, क्या हो जाएगा? प्लाज्मोडियम। ये आपका पैरासिटिक न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट में आता है। पैरासिटिक आपका जो है पर, जो है पोषण होता है इसका, ठीक है। क्लियर है सर, समझ में आ रहा है?
बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, ठीक है। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? बैक्टीरिया हो जाएगा। सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? बैक्टीरिया हो जाएगा, जो कि स्वपोषी पोषण आपका पाया जाता है। सवाल का जवाब बैक्टीरिया हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आया? बस मुझे एक सवाल का जवाब दीजिएगा। फाइटोप्लैंक्टन में, फाइटोप्लैंक्टन बहुत पहली बार आपने सुना होगा नाम, फाइटोप्लैंक्टन की बात करें, क्या इसमें प्रकाश संश्लेषण होता है, हाँ या ना? बस इतना बताइएगा, क्या इसमें फोटोसिंथेसिस होता है, प्रकाश संश्लेषण होता है, हाँ या ना? केवल इतना बता दीजिए, क्या केवल इसमें फोटोसिंथेसिस होता है, हाँ या ना? जरा सा बताइए एक बार। चलिए ट्राई कर, तो कोशिश करने में कुछ भी नहीं होगा, है ना, कोशिश करने में कुछ भी नहीं होगा, समझ रहे हैं ना। तो ये बताइए कि फाइटोप्लैंक्टन में यानी आपका इसमें प्रकाश संश्लेषण होता है, हाँ या ना? तो आप बोलेंगे जी सर इसमें भी प्रकाश संश्लेषण होता है, यस। तो याद रखिएगा पेपर में प्रकाश संश्लेषण में इसका एग्जाम्पल भी पूछा जाएगा, फाइटोप्लैंक्टन जिसे कहा जा रहा है। चलिए आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन देखिएगा। इक्वस एसिनस किसका वैज्ञानिक नाम है? बताइए सर, इक्वस एसिनस किसका वैज्ञानिक नाम है? हाँ सर होता है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बिल ये वही सारे स्टूडेंट बिल्कुल सही दे रहे हैं। नहीं सर कुछ लोग नहीं भी दे रहे तो कोई बात नहीं, हाँ होता है सर, ठीक है। क्या होता है? हाँ होता है, ठीक है, समझ में आ रही बात? चलिए इस सवाल का what is the scientific name of Equus asinus, चलिए बताइए जरा सा। हाँ जी बताइए, देखिए अब मेरे सवालों का जवाब भी देना शुरू कर दीजिएगा। जैसे मैंने लिखा सर बॉस टाउरस, बॉस टाउरस यह किसका वैज्ञानिक नाम है, यह किसका साइंटिफिक नेम है, किस जानवर का साइंटिफिक नेम है बताइए सर। कौन सा जन आपका जंतु है जिसका वैज्ञानिक नाम है बॉस टाउरस? चलिए जल्दी से सवाल का जवाब बताइए सर जी, बताइए सभी लोग बताइए। अच्छा एक सवाल और है, मैक्रोपस, मैक्रोपस पूरा नाम लिख देता हूं सर, मैक्रोपस मैक्रो मैक्रोपोडाइडी, ठीक है, मैक्रोपस मैक्रोपोडाइडी यह किस जानवर का साइंटिफिक नेम है? मैक्रोपस मैक्रोपोडाइडी यह किस जानवर का साइंटिफिक नेम है सर? यह किसका वैज्ञानिक नेम होगा? चलिए जरा सा इसको भी देखिएगा, एक सवाल इस पे भी बनता है सर, ट्राई कर लो सभी लोग, है ना। मुझे बताइए आरटीओ डैक्टाइल, आरटीओ डैक्टाइल, आरटीओ डैक्टाइल पूरा नाम लिख देता हूं सर, आर्टियोडैक्टाइल सर्विडी जिसे बोला जाता है, यह किसका वैज्ञानिक नाम है? आर्टियोडैक्टाइल सर्विडी यह किस जानवर का वैज्ञानिक नाम है? सर पेपर में ना जानवर के बारे में आप बचपन से जानते हो, जू आप बहुत बार गए होगे, जंगल में आप अगर पूछा जाए तो भाई साहब जंगल तो आप टहल के चले आए होगे पांच बार। अब सवाल का जवाब बता दो बस, काऊ, बहुत बढ़िया सर, नहीं पता है इसका आंसर, मुझे पता है सर आप लोगों को नहीं आ रहा है, कोई बात नहीं, मैं सामने खड़ा हूं, मैं बताता हूं सर। इक्वस एसाइनस जो होता है ना, ये गधा महाराज का होता है। किसका होता है? गधा चाचा का होता है। ऑप्शन नंबर ए डंकी पे चले जाना, ठीक है। बॉस टाउरस की बात करें, पालतू गाय जो होती है काऊ, उसका हो जाएगा। क्लियर है, बात समझ में आया? ठीक है। मैक्रोपस मैक्रोपोडी कंगारू का होता है सर, किसका होता है? कंगारू का होता है। और ये ये आर्टियोडैक्टाइल, जो आर्टियोडैक्टाइल सर्विडी है, यह हिरण का होता है, यह हिरण का होता है। यह किसका होता है सर? यह हिरण का होता है। जैसे ही देखते हैं कि सर लेवल बहुत हाई चल रहा है, बच्चा हमारा एकदम घबरा जाता है। क्लियर है, सभी को समझ में आया? ऑप्शन नंबर ए। चलिए सर आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन सर। वैसे तो बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, पर आगे चलते हैं। डियर भी हो गया, कंगारू भी हो गया, काऊ भी हो गया। अगला क्वेश्चन, इनमें से किसे मानव शरीर का सैनिक कहा जाता है? Which of the following is called the soldier of the human body? चलिए sir, soldier of human body. Sir देखिए मैंने क्या बोला, मैंने कहा बच्चा मेरे दोस्त मेरे भैया कि सोल्जर ऑफ ह्यूमन बॉडी की बात कर रहा है, तो मुझे एक बात बताओ ना, अगर सोल्जर ऑफ ह्यूमन बॉडी होगा तो मैं और कोई सवाल नहीं कर सकता क्या? क्यों नहीं कर सकते सर? बिल्कुल कर सकते हैं आप, तो बताइए ना जरा सा एक बार इस सवाल का जवाब। जी बताइए ना सर, मुझे बताइए सर। आरबीसी की बात करेंगे सर, रेड ब्लड सेल जिसे कहा जाता है, जिसे क्या बोला, लाल रक्त, लाल रक्त कणिका, आप सभी ने पढ़ा भी होगा अच्छे से, है ना, बहुत अच्छे से पढ़ा होगा। बस मुझे ये बता दिए सर, ये जो आरबीसी आप सभी देख रहे हैं सर, ये जो आरबीसी आप सभी देख रहे हैं, एक मेल में, एक मेल में, एक मेल के हंड्रेड एमएल ऑफ ब्लड में कितना पाया जाता है? आरबीसी जो होता है एक एक मेल में हंड्रेड एमएल ऑफ ब्लड में कितना पाया जाता है, कितने ग्राम पाया जाता है बताइए सर। लाल रक्त कणिका एक मेल में, यानी एक पुरुष में, एक आदमी में आपका 100 मिलीलीटर ब्लड में कितने ग्राम पाया जाएगा आरबीसी, पहली बात। उसके बाद सर दूसरा सवाल, आरबीसी का जो लाइफ स्पेन होता है, यानी जो इसका जीवन काल होता है वो कितना होता है सर? इसका जीवन काल कितने होता है सर, कितने समय तक का इसका जीवन काल होता है? पहला दो सवाल तो यहां पे हो गया। बात करें सर आरबीसी की, लाल रक्त कणिका की, अगर आपसे पूछा जाए इसका निर्माण कहां होता है, बताइए सर इसका निर्माण कहां पर होता है, इसका निर्माण कहां होता है सर? चलिए जरा सा ट्राई करिए सर, आरबीसी का निर्माण कहां पर होगा? पांच दशमलव छह लीटर सर, बहुत बढ़िया सर, बारह से चौदह, बिल्कुल सही। जो लोग पांच से पांच दशमलव पांच बता रहे हैं ना, उनकी दिमाग में थोड़ा सा मैं अब अच्छा चीज डालने वाला हूँ, घबराओ मत, आ रहा हूँ, उसका जवाब मैं दे रहा हूँ, तुम नहीं कर पाओगे बच्चा, तुम नहीं कर पाओगे भैया मेरे, तुम ना कर पाओगे उसको, थोड़ा सा उसको मैं करूंगा, परेशान मत हो। आरबीसी का निर्माण क्या होता है बताइएगा। एक सवाल आपसे और है, आरबीसी का निर्माण अगर पूछा जाए भ्रूणीय अवस्था में, यानी कि आपका एम्ब्रियोटिक स्टेज में, भ्रूणीय अवस्था में एम्ब्रियोटिक स्टेज में, जल्दी से बताइए कि एम्ब्रियोटिक स्टेज में कहां पर होता है। एम्ब्रियोटिक स्टेज के दौरान यही आरबीसी कहां पर इसका निर्माण होगा। चलिए सर जरा ट्राई कर लो, दो तीन सवाल आपके पेपर में आ गया। लेबल देख लेना, बाद में मुझसे ये मत कहना कि सर आपने लेबल नहीं बताया था। मैंने पढ़ाया है, बहुत बेहतरीन लेवल में पढ़ाया है सब चीजें। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बिल्कुल शानदार, बहुत बढ़िया। बस तुम लोग एक चीज जानते हो, जानते हो क्या कि आरबीसी में ना हीमोग्लोबिन पाया जाता है, बस इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं पता। आरबीसी का दूसरा नाम आपको लोगों को पता है? अगर पता है तो बताइए ना सर, आरबीसी का दूसरा नाम क्या होता है? आरबीसी का सर दूसरा नाम क्या होगा जरा जरा बताइएगा, जरा एक बार मुझे बता दीजिए सर। देखिए सर आरबीसी की बात करें, ये ना लगभग चौदह से लेके सोलह ग्राम, यहां पर 16 ग्राम मिली, यहां पे 100 एमएल ऑफ ब्लड में 14 से 16 ग्राम आरबीसी पाया जाता है बस। और जिसे आप पांच दशमलव पांच दशमलव पांच मिली मिलियन, ये आपका जो है मिलियन बता रहे हो ना, millimetre cube of the blood, वो सर ना वो ब्लड की बात कर रहा है, पूरे ब्लड की, यहाँ केवल 100 एमएल ऑफ ब्लड की बात किया मैंने। चलिए जीवन काल की बात करें सर, 120 दिन होता है इसका, ठीक है। अच्छा सर अगर इसका जीवन काल 120 दिन का है तो ये मरता कहां पर है, डाइड कहां पे होता है? ये मरता कहां पर है, ये डाइड कहां पर होगा? उस जगह का नाम बताइए जहां पर आरबीसी की मृत्यु होती है सर, जहां पर जाके मरता है, इसका कब्रिस्तान किसे कहा गया है आरबीसी का? आरबीसी निर्माण कहां होता है सर? बोन मैरो में होता है। ये कहां होता है सर? बोन मैरो में होता है, ठीक है, अस्थि मज्जा में होता है। किसमें होता है सर? अस्थि मज्जा में होता है। क्लियर है? अच्छा सर, अब निर्माण मैंने पूछा पर भ्रूणीय अवस्था भी मैंने पूछा हुआ है, मतलब कि कहने का एम्ब्रियोटिक स्टेज भी पूछ रहा हूं सर। एम्ब्रियोटिक स्टेज में ना लीवर में होता है आरबीसी का निर्माण। जब आप मां के कोख में होते हो, मां के गर्भ में होते हो, उस वक्त आपके शरीर में जो आरबीसी बनता है वो लीवर में आके स्टोर होता है, लीवर में उसका बनना शुरू होता है। और लीवर के साथ साथ प्लीहा भी याद रखना, स्प्लीन जिसे कहते हैं, प्लीहा में और लीवर में सर, यकृत में और प्लीहा में, दोनों में आपके आरबीसी का निर्माण होता है भ्रूणी अवस्था में, एम्ब्रियोटिक स्टेज में। मजा आया? नया चीज मिल रहा है ना सर? नए चीज को पाने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा। आरबीसी का दूसरा नाम बताइए, डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम बताइए सर, डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम बताइएगा। चलिए डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम बताइएगा, एक बार और बताइएगा। डब्ल्यूबीसी अगर बात करें एक वयस्क मनुष्य में, एक वयस्क मनुष्य में, एक वयस्क मनुष्य की अगर बात करें, एक एडल्ट की बात करें, एक एडल्ट मैन में, एक सॉरी एक एडल्ट ह्यूमन में, वयस्क मनुष्य में यही डब्ल्यूबीसी की संख्या कितनी होती है, कितनी क्यूब, कितनी प्रति क्यूबिक मील होती है, बताइए जल्दी से। वयस्क मनुष्य में इसकी जो डब्ल्यूबीसी की बात करें ये कितनी होती है सर?
चलिए इसकी मात्रा पूछा सर कितना होगा? यहां पर डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम बताइए जल्दी से सर। देखिए आरबीसी का दूसरा नाम होता है एरिथ्रोसाइट। क्या होता है सर? एरिथ्रोसाइट होता है। डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम क्या होता है सर? ल्यूकोसाइट होता है। राइबोसोम बता रहा, देख रहे हो, डब्ल्यूबीसी का दूसरा नाम राइबोसोम होगा, है राइबोसोम होगा। अरे भाई साहब, भाई साहब तुमने तो आज गर्दा काट दी, धुआं काट दिया आज तुम लोग, धर्राटे काट रहे हो बस, है ना। ऐसे पढ़ोगे तो हो गया कल्याण भाई, है ना। राइबोसोम, राइबोसोम को आरबीसी बना दो। डब्ल्यूबीसी की बात करें, डब्ल्यूबीसी के अगर एडल्ट की बात की जा रही है ना, एक वयस्क मनुष्य में, तो वो उसकी जो वैल्यू होती है कितनी होती है, कितनी संख्या होती है इसकी? छह से लेके आठ हजार, छह से लेके आठ हजार प्रति क्यूबिक मिली होती है, ठीक है। छह से लेके आठ हजार प्रति क्यूबिक मिली होती है, ठीक है, प्रति क्यूबिक मिल होती है। तो यहां पर इस मिली होती है, ठीक है। अब इस तरीके से आप लिख लीजिएगा छह से लेके आठ हजार, क्या होता? आठ हजार, मैंने के लिख दिया, के का मतलब हजार समझ लेना, छह से लेके आठ हजार, जगह नहीं है, छह से लेके आठ हजार, ठीक है। क्लियर है सभी को? ठीक है। डब्ल्यूबीसी का काम, काम क्या होता है? डब्ल्यूबीसी का काम यह होता है कि वो बाहर से होने वाले जो हमारे रोग होते हैं, जो हमारे शरीर में कहीं ना कहीं इंटर करते हैं, तो उनको, उस रोग को इतना ज्यादा ये एंटीबॉडी बना के मार देता है कि वो हमारे शरीर को हानि नहीं पहुंचा पाते। बात समझ में आया? संक्रामक रोग या बाहरी रोग को बाहरी रोगों से या संक्रामक रोगों से हमें बचाने का काम एक प्रकार से करता है, ठीक है। अच्छा, डब्ल्यूबीसी का कलर कैसा होता है जरा बताएगा कोई मुझे? डब्ल्यूबीसी जो होता है व्हाइट ब्लड सेल जिसे बोले, श्वेत रक्त कणिका जिसे बोले, इसका कलर कैसा होता होगा? इसका कलर कैसा होता होगा जरा इसका रंग बता देता कोई मुझे, ठीक है। इसका रंग मुझे बता दीजिए क्या हो जाएगा सर, जल्दी बताइएगा, ठीक है। पहला तो। दूसरा सवाल सर मेरा एक और रहेगा, यहां पर देखिए कहां मरता है सर? आरबीसी आपका स्प्लीन में मरता है सर। इसका ये जो आरबीसी का कब्रिस्तान कहा गया है वो किसे कहा गया है? प्लीहा को कहा गया है। किसे कहा गया है? प्लीहा को, ग्रेव यार्ड ऑफ आरबीसी, कब्रिस्तान इसे बोला गया, ठीक है। एक सवाल और पड़ेगा सर, ब्लड सर्कुलेशन, रक्त परिसंचरण, मैंने क्या बोला सर? ब्लड सर्कुलेशन, मैंने कहा ब्लड सर्कुलेशन जिसे आप रक्त परिसंचरण कह रहे हैं, तो आप मुझे यह बताइए कि रक्त परिसंचरण की खोज किसने की थी, इसको डिस्कवर किसने किया था सर? रक्त परिसंचरण की खोज किसने की थी? यहां पे ब्लड सर्कुलेशन को खोजा किसने था? जरा एक बार सवाल का जवाब ट्राई कर दीजिए सर, बेहतरीन करिए। और सेशन को 700-800 के करीब ले चलो सर बढ़िया तरीके से। अगर आप चाह जाओगे ना तो आज सेशन बहुत बेहतरीन बन जाएगा। लाइक और शेयर बनना। व्हाइट कलर का होता है सर, व्हाइट कलर का। सर याद रखिए जितने लोग व्हाइट बोल रहे हैं एक बार जरूर अपने आप को क्षमा प्रार्थी करिए, क्योंकि आप सभी लोग का सवाल का जवाब गलत है। बहुत कम परसेंट, दस लोग, दस परसेंट को छोड़कर नब्बे परसेंट लोग गलत जवाब दिए। सर व्हाइट डब्ल्यूबीसी का रंग ना व्हाइट नहीं होता, ये कलरलेस होता है, इसका कोई रंग नहीं होता, ये कलरलेस होता है, रंगहीन होता है, ये बस एक ट्रांसपेरेंट लिक्विड होता है, नो कलर सर, ये कलरलेस होता है सर, इसका कोई कलर नहीं होता। नाम भले व्हाइट है पर इसमें कोई कलर नहीं होता। क्लियर है? आज के बाद याद रखना। ब्लड सर्कुलेशन की खोज किसने की थी सर? विलियम हार्वे ने किया था।
ठीक है, ठीक है। अच्छा क्या किया था? विलियम हार्वे ने किया था। किसने किया था सर? विलियम हार्वे ने किया था। ठीक है, मैं मान लिया सर विलियम हार्वे ने किया। यह बात हमें कैसे पता चली? इनकी एक किताब है उसमें लिखी गई है, उस किताब का नाम बताइए सर, इन किताब का नाम बताइए सर। नहीं पता ना, लिख लीजिएगा सर, डिमोटू कार्डिस, डिमोटू कार्डिस। सर लेवल इतना पढ़ा दूंगा ना कि आप एसएससी छोड़ो, आप एक लेवल प्री ही क्वालिफाई करके आओगे, एक लेवल प्री ही क्वालिफाई करके आओगे। डिमोटू कार्डिस यह उस किताब का नाम है जिस किताब में इन्होंने इस ब्लड के बारे में बताया था। The motion of the heart and blood, इस चैप्टर का नाम था उनके किताब में, the motion of the heart and blood, इसके बारे में इन्होंने इस किताब में बताया था डिमोटू कार्डिस नामक किताब में। तब जाकर पता चला कि ब्लड सर्कुलेशन किस तरीके से होता है। बात समझ में आया सर? क्लियर है? बहुत सारी बातें नहीं बता दूंगा। इस सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? डब्ल्यूबीसी। इस सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? WBC, option number A, option number A, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। चलिए, जो कि सैनिक कहा जाता है। सारे क्वेश्चंस को लिख लें सर, एक सवाल, दो सवाल, ठीक है, दो सवाल, तीन सवाल, चार सवाल, पांच सवाल, छह सवाल, सात सवाल, आठ सवाल, नौ सवाल, दस सवाल, ग्यारह सवाल। सर आपको बारह क्वेश्चन है, एक सवाल मेरा बारह सवाल के बराबर है सर। इससे बेहतरीन साइंस कोई दे ही नहीं सकता आपको जीवन में, ठीक है। चलिए आगे चलते सर। सामान्य रक्तचाप को क्या माना जाता है? चलिए बताइए जरा सा। वानी पूछा जा रहा what is the considered normal blood pressure. अब थोड़ा सा स्पीड में चलेंगे, अब थोड़ा सा ना स्पीड में चलेंगे, तेजी में भाई, स्पीड में चलना है अब। बताइए जल्दी से बताइए, और साथ साथ मुझे बताइए ब्लड ग्रुप की खोज किसने की थी? ब्लड ग्रुप की खोज करने वाले वैज्ञानिक बता दीजिए बस। ब्लड ग्रुप की खोज करने वाले वैज्ञानिक कौन थे? तो आप बताओगे सर ब्लड ग्रुप की खोज करने वाले वैज्ञानिक थे, नाम था उनका कार्ल लैंडस्टेनर, नाम था उनका सर कार्ल लैंडस्टेनर। रक्त समूह के बारे में बताने वाले वैज्ञानिक थे कार्ल लैंडस्टेनर। इस सवाल का जवाब 120 पर आपका 120 पर 80 mmG, ठीक है, mmHg। तो ऑप्शन नंबर इस सवाल का जवाब बिल्कुल सही है। क्लियर है, बात समझ में आया? ठीक है सर। अगर सिस्टोलिक दबाव हुआ तो 140 mm हो जाता है, यदि सिस्टोलिक दबाव होगा तो 140 mm हो जाएगा, ठीक है, बात समझ में आ रहा है। वैसे तो बहुत सारी बातें कि हाइपरटेंशन कब किसे कहा जाएगा, हाइपरटेंशन में ब्लड का जो है ब्लड प्रेशर कितना होता है, सभी बातें होती है, पर कोई बात नहीं, अभी हम आगे चलते हैं ना। इनमें से कौन सा पृथ्वी पर पाए जाने वाला सभी जीव का आनुवंशिक पदार्थ होता है? Which of the following is the genetic material of all organism found on earth? बताइए सर। वैसे तो बहुत सारी बातें हैं, पर आप कहोगे सर आप बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ा देते हो, है ना, आप कहोगे सर बहुत ज्यादा डिटेल में पढ़ा देते हो, ये आप लोग के लिए दिक्कत हो जाएगी फिर, यहां पे सवाल का जवाब न्यूक्लिक एसिड हो जाएगा, यानी क्या हो जाएगा सर? न्यूक्लिक एसिड हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? Option number A. आगे चलिए, फलों के रस को सुरक्षित रखने के लिए हम इनमें से किस एसिड का उपयोग करते हैं? Which of the following is used to preserve the fruit juice. चलिए सर बताइए। सो, यहां पर हमने बोला फ्रूट जूस को प्रिजर्व करने के लिए, उसकी संरक्षा के लिए, उसकी सुरक्षा के लिए हम किस एसिड का इस्तेमाल करेंगे? तो सर हम ना सोडियम बेंजोएट का इस्तेमाल करते हैं। हम किसका इस्तेमाल करते हैं सर? सोडियम बेंजोएट का इस्तेमाल करते हैं सर। क्लियर है? सोडियम बेंजोएट का इस्तेमाल किया जाएगा बच्चा। बहुत बढ़िया सर, बहुत अच्छे। ठीक है, चलिए रक्तचाप मापने वाले यंत्र का नाम बताइए। What is the name of the instrument that measure the blood pressure. चलिए बताइए सर, सवाल का जवाब दीजिए जरा सा, है ना। पर क्या करें, मेरा मन ना रहा नहीं जा रहा है, मुझे मन कर रहा है मैं पूछ लूं थोड़ा सा। अगर हार्ट पे, अगर हृदय पे सिस्टोलिक प्रेशर हो गया, अगर सिस्टोलिक दबाव हो गया तो उस वक्त ब्लड का प्रेशर कितना होगा बताइए। अगर हार्ट पर सिस्टोलिक दबाव हो गया तो उस वक्त उस पर प्रेशर कितना होगा, यानी उस वक्त दबाव कितना होगा सर, कितने एमएमएचजी ब्लड प्रेशर होगा? ब्लड प्रेशर बीपी जो होगा वो कितने एमएमएचजी होगा यदि सिस्टोलिक प्रेशर हो गया? सर देखो आपका हार्ट ना ऐसे बंद होता है, फिर ऐसे लब डब होता है ना, सिस्टोलिक डायस्टोलिक, सिस्टोलिक डायस्टोलिक। ठीक है, आप जल्दी से बताइए सर, बताइए। सिस्टोलिक का मतलब समझ रहे हैं आपका सिस्टोलिक प्रेशर जानते हो कब होगा? सिस्टोलिक प्रेशर तब ब्लड प्रेशर सब सिस्टोलिक माना जाता है जब आपके ब्लड का ब्लड प्रेशर लेवल 140 mmHg हो जाए, मतलब अधिक हो जाए, ब्लड प्रेशर का जो लेवल है 80 120 उससे अधिक हो जाए, 140 से अधिक हो जाए तो वहां पर सिस्टोलिक होता है। बट यही अगर 90 mmHg है, यही अगर 90 mmHg है तो वो डायस्टोलिक होता है। उस ब्लड का प्रेशर कैसा माना जाता है? डायस्टोलिक माना जाता है। ठीक है, डायस्टोलिक दबाव माना जाता है। ठीक है, बात समझ आ रहा है? ठीक है, और यदि यही 90 mm जो कि डायस्टोलिक माना जा रहा है, सुनिएगा, अगर अधिक और डायस्टोलिक जो होता है दबाव वो 90 mmHg होता है, पर अगर यही 90 mmHg से भी अधिक हो जाए तो वहां पर हाइपरटेंशन हो जाता है, वहां पर हाइपरटेंशन हो जाता है। ठीक है, चलिए इस सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? Sphygmomanometer, sphygmomanometer, option number A क्या हो जाएगा सर? स्फिग्नोमैनोमीटर। बहुत बढ़िया, आगे चलते हैं सर, अगला देखिए, एनीमिया नामक रोग किसकी कमी के कारण होता है? The disease of anaemia is caused by the deficiency of what? चलिए सर बताइए जरा सा। ठीक है, जरा मुझे बताइए थ्रोम्बोसाइट का दूसरा नाम, थ्रोम्बोसाइट्स का दूसरा नाम बताइएगा सर, थ्रोम्बोसाइट्स का दूसरा नाम बताइएगा। एक शब्द तो ये मैं दूंगा आपको, एक सवाल तो मेरे तरफ से ये रहेगा आप सभी को, ठीक है, एक सवाल तो ये रहेगा और दूसरा सवाल ये रहेगा सर, ब्लड, ब्लड जो शब्द है, ये ब्लड जो टर्म है, ये शब्द रक्त, यह किसने दिया था? ब्लड टर्म किसके द्वारा दिया गया सर?
चलिए सर दो सवाल है, मैं एक बताऊंगा ये वाला, ये आप कहीं ना कहीं से बताओगे ही जरूर, तो जल्दी से बताइए सर। इसको तो प्लेटलेट्स कहा जाएगा, प्लेटलेट्स का याद रखिएगा, प्लेटलेट्स का दूसरा नाम होता है थ्रोम्बोसाइट्स। इस सवाल का जवाब क्या हो जाएगा? खून की कमी, जो कि सभी लोग जानते हो, option number C, lack of blood, lack of blood. ये ब्लड शब्द किसके द्वारा दिया गया था, मुझे बस ये बता दीजिएगा सर एक बार। सर मैं ना पढ़ाने में ज्यादा बिलीव करूंगा आप, ठीक है। चलिए सर इस इस क्वेश्चन को ना होमवर्क में ले लो आप लोग, आज इस क्वेश्चन को आप होमवर्क में ले लो, होमवर्क ले लो सर, होमवर्क एच डब्ल्यू है, और जब कमेंट करना तो लिखना कि सर होमवर्क का आंसर का जवाब एच डब्ल्यू का जवाब ये होगा, ऐसे लिखना सर, ठीक है। चलिए तो आज के लिए मैं इतना रखता हूं, पर अब आपको मैंने बुक का स्पेशल जो प्राइस है, मतलब आज जो बहुत बड़ी खबर है वो बता देता हूं एक बार, है ना, वो बता देता हूं। देखिए सर पहले तो इस कूपन कोड को बड़े ध्यान से समझिएगा। ये कूपन कोड विनायक बैच का है, जैसा कि आप जानते हैं सत्रह तारीख से शुरू है और आज तारीख हो जाती है पच्चीस लगभग, है ना, छब्बीस। तो सर अभी तो बहुत नहीं, सेल चैप्टर के करीब खत्म हो गया, न्यू चैप्टर शुरू होने वाला सेकंड चैप्टर। तो अगर आप अभी भी एनरोल नहीं किए, चाहते हैं कि प्लीज सर अपने ये सारे क्वेश्चंस, सारे नॉलेज, सारे नोट्स हमें मिले, तो हम दे देंगे, आके ले जाइए। सब चीजें वहां पे डिटेल में बताए, with structure, with diagram, with चीजों को दिखा दिखा कर समझाया मैंने। तो ये सर वाई एट थ्री एट हो जाएगा इस कूपन कोड के जरिए। यहाँ तो कुछ भी नहीं था, ये तो शॉर्टकट एक चीजें मैं थीम बताया, पूरी पिक्चर वहां पर पड़ी है। तो sir Y eight three eight coupon code आइए सर लेके चलिए, एसएससी के आपके सारे कोर्स यहाँ पे मिल जाएंगे इस कूपन कोड से, अगर आप लेना चाहते हैं तो। बिहार सॉरी यहाँ पे Bihar SSC ten plus two inter level की जो स्टूडेंट हमारा चाहता है कि सर बुक चाहिए आपका, मुझे मेरी बुक आपको चाहिए, तो सर ये बुक आपके सामने है, math, reasoning, GK, GS, science सब इसी के अंदर है। ये मैथ, ये रीजनिंग की, ये मैथ की है, ये रीजनिंग की है, इसमें GK, GS, science, static GK सब कुछ मिलेगा, करंट अफेयर सब। अगर आप चाह रहे हैं सर तो इस बुक को घर मंगवाना है, तो आज सबसे बड़ा सरप्राइज ये है कि स्पेशल ऑफर चल रहा है, स्पेशल ऑफर तेईस परसेंट का डिस्काउंट है सर, तेईस परसेंट का डिस्काउंट, यानी कि जो बुक आपको मात्र पांच सौ उनचास मिल रहा था कूपन कोड लगाने पे, अब वही कूपन कोड जब आप लगाएंगे वाई एट थ्री एट एस का, तो यह बुक आपको मात्र पांच सौ के करीब मिल जाएगा, पांच सौ में, और घर तक पहुंचाया जाएगा, वो भी बिल्कुल फ्री, वो भी बिल्कुल फ्री। तो जरूर जाकर परचेस करना चाहते हैं, कैसे परचेस करेंगे यह देख लीजिए एक बार फिर समझिएगा। सर क्या करना है, अड्डा 24/7 एप्लीकेशन इंस्टॉल कर लीजिएगा, वरना गूगल पे अड्डा 24/7 डाल दीजिएगा, और स्टेट सेलेक्ट करके एग्जाम, यहाँ स्टेट सेलेक्ट कीजिएगा बिहार, स्टेट एग्जाम में सेलेक्ट कीजिएगा बिहार को, और सीधा यहाँ स्टडी मटेरियल लिखा हुआ है, स्टडी मटेरियल, ठीक है, इस पर क्लिक करिएगा, आपको दिखाई देगा प्रीमियम स्टडी मटेरियल कुछ इस प्रकार से। और फिर जब आप इस पर क्लिक करेंगे सर तो आपको मिलेगा Bihar SSC inter level, इस तरीके से चीजें दिखाई देंगी। जब आप इस पर क्लिक करेंगे सर तो आपको दिखाई देगा यह, ये रहा आपका विनायक बैच और ये रही आपकी किताब।
जब आप यह वाला कूपन कोड लगाएंगे तो आप किताब परचेस कर कर लीजिएगा, और जब आप यह वाला कूपन कोड लगाएंगे वाई एट थ्री एट तो आप यह भी ले सकते हैं, ठीक है। दो बातें आपको हो गई। अब सुनिए ध्यान से कि इसके आगे क्या करेंगे। आप बाय नाउ पे चले जाइएगा। बाय नाउ पे क्लिक करने पर यहां पर जब आप आगे बढ़ते तो पेमेंट का ऑप्शन आता है आपके लिए, ठीक है। फिर आपको यहां पर कूपन कोड एक ही बार लगता है, दो बार नहीं लगता सर, एक ही बार लगाना होता है जब परचेस करने से पहले, ठीक है। तो इस चीज को याद रखिएगा। अगर आप चाहते हैं कि नहीं सर कुछ चीजें हमारे लिए अच्छी हो जाए, कुछ सब चीज एक जगह सटीक चीजें मिल जाए, सटीक चीजें एकदम साफ सफाई में कैसे चलना है रास्ते में, अगर आप ये चाह रहे हैं तो जरूर आइए, जरूर इस चीज को ज्वाइन करें। मैं तो यही सलाह दूंगा, बाकी आपकी इच्छा है, मैं बार बार नहीं कहूंगा कि नहीं आ ही जाओ, है ना। कह रहे हो सर बेचें तो ऐसा कुछ नहीं है सर, सर मैं तो कुछ नहीं कह रहा, आप आपके, आपकी भलाई के लिए मैंने सोचा तो मैंने कहा ठीक है मैं लिख देते हैं बुक, भाई बुक लॉन्च करते हैं अपने लेवल पे, हम लोग अपनी मेहनत दिखाते हैं बच्चों को, तो ये आपके सामने, ठीक है। तो बाकी सेशन को लाइक शेयर कमेंट जरूर करिएगा। जितने हमारे स्टूडेंट हैं आप समझ गए कैसे परचेज करना, लाइक शेयर और कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। बस याद रखना सर, कूपन कोड नहीं लगाओगे ना तो सर पैसा ज़्यादा लग जाएगा और आपका पैसा कटेगा तो फिर मुझे बहुत बुरा लगेगा, फिर मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। एक बार पूछ लीजिएगा कैसे परचेज करना दोबारा से, पर यहाँ पर इसको लगाना जरूर कूपन कोड को, ठीक है सर। ये आपके लिए है, प्लीज़ भूलिएगा मत, ठीक। चलिए तो थैंक यू सो मच, ध्यान रखिए सभी लोग और अपना अपना अपने माता पिता का, अपने परिवार का, सब लोग स्वस्थ रहिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए और लड़ाई वड़ाई मत कीजिए आपस में, प्यार से रहिए, मोहब्बत से रहिए और एग्जाम निकल जाएगा, एकदम बेहिचक निकल जाएगा, एकदम टेंशन नहीं लीजिएगा, ठीक है। तो thank you so much to all, take care, bye bye, जय हिंद सभी को, राम राम।
तुम्हारी मुस्कुराहट बता रही।
कहाँ गया?